So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग के डिवाइस में आपको अगर मिस कॉल के नोटिफिकेशन शो नहीं होते, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे, अगर ये नोटिफिकेशन आपको शो नहीं होते तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो देखिए, अगर आप सेटिंग्स पे जाते हैं सैमसंग की, नोटिफिकेशंस पे जाएंगे तो यहाँ से आपको काफ़ी कुछ सेटअप करना पड़ेगा और फ़ोन का यूजुअली नोटिफिकेशन आप बंद नहीं कर सकते। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या मेथड का यूज़ करेंगे, आपको जाना होगा सेटिंग्स पे, देन आप क्लिक करेंगे जनरल मैनेजमेंट पे, देन आपको रीसेट पे क्लिक करना है और सिंपल आपको अपने सैमसंग के डिवाइस की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सिंपल आप यह मेथड का यूज़ करेंगे, देन आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.